Hello guys, welcome to Forex Salary channel और मेरा नाम है कुलवंत राणा। इस वीक के वीडियो में मैं आपके साथ exness के account types के बारे में बताऊंगा, क्योंकि मेरे पास काफ़ी क्वेश्चन आ रहे हैं कि कि मैंने exness में अकाउंट तो खोल लिया है पर कौन सा अकाउंट खोलूँ, इतने सारे अकाउंट हैं, कौन सा मेरे लिए यूजफुल है, कौन सा नहीं है। तो इस चीज़ को ही मैं यहाँ पर डिटेल में कवर करूँगा कि अगर आपको अकाउंट खोलना है exness में तो कौन सा अकाउंट आपके लिए बेटर रहेगा और कौन सा आपको खोलना चाहिए। तो जस्ट इंट्रोडक्शन के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि exness में पाँच अकाउंट होते हैं। अगर आप देखें, पहला जो है वो स्टैंडर्ड सेंट अकाउंट है, दूसरा स्टैंडर्ड अकाउंट है, तीसरा प्रो अकाउंट है, चौथा जीरो और पांचवा रो। तो ये पांच तरह के अकाउंट है। सभी के बारे में मैं यहाँ पर डिटेल में बताऊंगा कि ये किस किस तरह के अकाउंट है और इनके ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो बनाए भी हुए हैं, वो मैं आपको बताऊंगा कि आपको अगर अकाउंट खोलना है या डिटेल में इनके बारे में जानना है तो कौन सी वीडियो आप देख सकते हैं। अभी के लिए हम इन अकाउंट्स को किस कैटेगरी में डिवाइड करते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो, तो यहाँ पर जो अकाउंट्स हैं वो आपके दो कैटेगरी में डिवाइड होते हैं, एक स्टैंडर्ड, दूसरा प्रोफेशनल। अगर आप बिगिनर हैं या आपको टाइम भी हो गया है पर आपका इतना बड़ा अकाउंट नहीं है, इतनी बड़ी रिक्वायरमेंट नहीं है, तो आप स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड अकाउंट खोल सकते हैं। स्टैंडर्ड अकाउंट बिल्कुल ठीक है। स्टैंडर्ड सेंट कौन सा अकाउंट है, यहाँ पर आप सेंट में ट्रेडिंग करेंगे। इसमें क्या होता है, आप डेमो में पहले ट्रेडिंग करते हैं, आप बिल्कुल ही बिगिनर हैं, डेमो में जाते हैं, फिर आप बाद में आप सेंट में ट्रेड करते हैं, उसके बाद आप स्टैंडर्ड में जा सकते हैं। तो अगर बिगिनर अप्रोच है, इसके बारे में स्टैंडर्ड सेंट के बारे में मैं एक डिटेल में वीडियो बनाऊंगा कि कैसे डेमो और स्टैंडर्ड सेंट में आप प्रोग्रेस कर सकते हैं। तो नॉर्मली अगर आप बहुत ही बिगिनर हैं, बिल्कुल ही आप डेमो से आपको कुछ ज़्यादा पता नहीं है, स्टैंडर्ड सेंट खोलिए ताकि आपको पता चले, क्योंकि यहाँ पर रियल मनी इन्वॉल्व रहेगी। उसके बाद अगर आपके पास फाइव हंड्रेड डॉलर से नीचे है या बड़ा अकाउंट भी है पर आपकी ज़्यादा बड़ी रिक्वायरमेंट नहीं है, आप स्टैंडर्ड हो सकते हैं। तो नॉर्मली मैं कहूँगा आप इंटरमीडिएट ट्रेडर के लिए स्टैंडर्ड। अगर आप प्रोफेशनल हैं, बहुत बड़ी अमाउंट है आपकी, बहुत बड़ी रिक्वायरमेंट है, एल्गो ट्रेडिंग ये सारा कुछ करते हैं, तो आप इन तीन में से कोई एक अकाउंट यूज कर सकते हैं। अब इन तीनों में से कौन सा अकाउंट आपके लिए बेटर है? देखिए प्रो जो है इसमें आपको कोई कमीशन नहीं देना पड़ेगा। कमीशन क्या होता है, स्टैंडर्ड में क्या होता है, आपको नॉर्मल स्प्रेड मिलता है पर वहां पर आपको कोई कमीशन देना नहीं पड़ता। यहाँ पर आपको जो रो और जीरो है, जीरो ये दो अकाउंट है, इनमें आपको कमीशन देना पड़ेगा पर आपको जो स्प्रेड मिलेगा वो बहुत ही टाइट मिलेगा। क्या क्या होगा हम डिटेल में बाद में बात करेंगे। तो यहाँ पर मैं बताना चाहूँ, प्रोफेशनल ट्रेडर के लिए है जो बहुत ही हाई वॉल्यूम में ट्रेड करते हैं, एल्गो ट्रेडर्स हैं, उनके लिए ये अकाउंट होते हैं। अब कौन कौन ये अकाउंट खोल सकते हैं वो मैं आपको बताना चाहूँगा। देखिए प्रो के लिए, जीरो के लिए, रो के लिए, तीनों के लिए फाइव हंड्रेड डॉलर आपके मिनिमम होने चाहिए, तभी आप ये अकाउंट खोल पाएंगे। अगर आपके पास फाइव हंड्रेड डॉलर नहीं है तो स्टैंडर्ड खोलिए, और आप बिल्कुल ही बिगिनर हैं तो स्टैंडर्ड सेंट। यहाँ पर कोई मिनिमम डिपॉजिट की रिक्वायरमेंट नहीं है, जो भी मेथड आप यूज करते हैं उसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट है। तो आप पाँच डॉलर है, वहाँ पर दस डॉलर है, जो भी है वो उसी हिसाब से आप कितनी भी अमाउंट यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। लीवरेज सभी में सेम है। स्प्रेड यहाँ पर आप देख सकते हैं जीरो पॉइंट थ्री, यहाँ पर जीरो पॉइंट वन।
और इन दिनों में जीरो, यहाँ पर आपको कमीशन देना पड़ता है। अब अकाउंट टाइप्स को डिटेल में यहाँ पर बताना चाहूँ, जैसे मैंने बोला स्टैंडर्ड सेंट जो है बहुत ही बिगिनर के लिए है। आप यहाँ पर नॉर्मल फॉरेक्स पेयर्स या मेटल्स ट्रेड कर सकते हैं, सेंट में ट्रेड होगा, एक डॉलर में सौ सेंट्स होते हैं, तो आपकी पोजीशन भी सेंट में दिखाएगा। तो आप यहाँ पर अपनी स्ट्रेटेजी को टेस्ट करेंगे। जैसे मैंने बोला डिटेल में वीडियो बनाऊंगा इसके ऊपर कि कैसे आप प्रोग्रेस करेंगे। नॉर्मली आपको अकाउंट खोलना है, आप स्टैंडर्ड में अकाउंट खोलिए, कोई मिनिमम डिपॉजिट की रिक्वायरमेंट नहीं है। दूसरा, अगर आप प्रोफेशनल में है, ज़्यादा बड़ी अमाउंट है 500 या फिर 1000 या और भी, फिर आप प्रो या रॉ स्प्रेड या जीरो। इसमें क्या फ़र्क है तीनों में? देखिए यहाँ पर प्रो में क्या है, स्लिपेज के लिए आता है। इसमें क्या होगा, जब आप ट्रेड पुट करेंगे वहाँ से रिकॉर्ड होकर आएगा, जो बेस्ट प्राइस उनको मिलेगा उसके हिसाब से आपको प्राइस देंगे और वो आप ट्रेड करेंगे। तो यहाँ पर स्लिपेज कम रहती है और आपको क्लियरली बताएगा कि किस प्राइस पर आपकी ट्रेडिंग ओपन होगी। रॉ स्प्रेड में क्या है, यहाँ पर आपको कमीशन जो देना होगा वो seven U S D, seven U S D round है, साढ़े तीन डॉलर एक तरफ से, साढ़े तीन डॉलर दूसरी तरफ से स्टैंडर्ड लॉट के ऊपर। अगर आप मिनी लॉट या माइक्रो लॉट लेंगे तो उसी हिसाब से वो एडजस्ट हो जाएगा। तो ये केवल एक स्टैंडर्ड लॉट के लिए फिक्स है, बाकी उसी हिसाब से ये प्रोपोर्शनेट होता जाता है जिस हिसाब से आपका लॉट होगा। जीरो में आपकी बिल्कुल ही 95% ये कहते हैं बिल्कुल जीरो पिप मिलेगा और 30 इंस्ट्रूमेंट में, और काफ़ी यहाँ पर आपकी जो कॉस्ट है वो कम रहती है। तो मैं कहूँगा आप जीरो से स्टार्ट कीजिए, बेटर रहेगा अगर आपके अकाउंट है, या फिर रॉ यूज़ करिए। अगर आपको स्लिपेज में चाहिए या कुछ बहुत ही तो आप प्रो में जाइए, मैं रिकमेंड नहीं करूँगा प्रो में आप जाएँ, क्योंकि आपको बार बार रिकॉर्ड मिलते रहेंगे कि इस प्राइस पे आपकी पोजीशन ओपन होगी। तो मेरी रिकमेंडेशन रहेंगी अगर बिल्कुल ही बिगिनर है स्टैंडर्ड सेंट, अगर आपको एक्सपीरियंस है, आप नॉर्मली ट्रेडिंग करना चाहते हैं, स्टैंडर्ड अकाउंट खोलिए। प्रोफेशनल है, बहुत ही अच्छी, बहुत बड़ी रिक्वायरमेंट है, कैपिटल सारा कुछ है, तो रॉ या जीरो, जी इसमें जीरो बेटर रहेगा। अब इसके बारे में जैसे मैंने बोला डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, सभी चीज़ें पढ़ सकते हैं कि प्रो में क्या-क्या चीज़ें हैं, किस तरह का अकाउंट है, क्या इनका स्प्रेड मिलता है, वो सभी आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। स्टैंडर्ड जो अकाउंट है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। कभी-कभी आपको देखा होगा कि पेयर्स के आगे एम मिला हुआ है, ये केवल अकाउंट को डिफ्रेंशिएट करने के लिए लिखा होता है और कुछ पर्पज़ इसका नहीं है, नॉर्मली पेयर्स हैं तो स्टैंडर्ड में आपको एम लिखा मिलेगा। ये चीज़ें आप पढ़ सकते हैं डिटेल में। सेंट अकाउंट में आपको पेयर्स के आगे सी लिखा हुआ मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। जैसे मैंने बोला इसके ऊपर डिटेल में वीडियो में बनाऊंगा। और फिर यहाँ पर ये पूरी रिक्वायरमेंट है, कितना मिनिमम डिपॉजिट, लीवरेज, सारा कुछ यहाँ पर आप ये पढ़ सकते हैं। और जैसे मैंने बोला इसके ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो बनाया। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे जाएंगे वहाँ पर exness ब्रोकर की एक पूरी लिस्ट है, वहाँ पर ये सभी जो वीडियो आप देख सकते हैं। यहाँ पर Exness broker review India with I N R account, यहाँ पर मैंने कैसे अकाउंट है या स्वैप फ्री अकाउंट, किस तरह के अकाउंट है, कितने अकाउंट है, आप कैसे अकाउंट, यहाँ पर आप कैसे अकाउंट खोल सकते हैं, तो सभी चीज़ें यहाँ पर कंपेयर की हुई हैं। तो मैं कहूँगा कि आप पहले ये वीडियो देखिए ताकि आपको और डिटेल में ज़्यादा पता चल सके exness अकाउंट्स के बारे में। तो ये सभी चीज़ें जो मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ वो सब चीज़ें यहाँ पर कवर की हुई हैं। और जैसे मैंने बोला अगर आपको अकाउंट खोलना है आप अकाउंट खोल सकते हैं, अगर मेरी membership में खोलना है तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप वहाँ से अकाउंट खोल सकते हैं। अगर कोई आपको प्रॉब्लम होती है कोई डिपॉजिट में या विड्रॉल में, आप सीधा मेरे को इस ईमेल आईडी पे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपकी हेल्प करूँगा और कोई भी इशू हो आप जस्ट मुझे रीच आउट कर सकते हैं। जैसे आपको exness के डैशबोर्ड में दिखाना चाहूँगा कि कैसे आप अकाउंट को मैनेज कर सकते हैं, क्या-क्या ऑप्शंस हैं आपके पास। तो गाइज यहाँ पर जब आप अपना अकाउंट खोलेंगे अपना अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा, आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन मिलेंगे। आप सीधा आप अपने अकाउंट में जाइए, यहाँ पर आप देख सकते हैं रियल डेमो आर्काइव, या फिर आप न्यू अकाउंट पर क्लिक कीजिए तो आपको ये सभी ऑप्शन दिखेंगे कौन सा अकाउंट आपको खोलना है, स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड सेंट, रॉ स्प्रेड जीरो प्रो, जैसे मैंने बोला आपको डेमो खोलना है, आप डेमो से ट्राई कीजिए। आप जितने अकाउंट खोलना चाहें खोल सकते हैं, उनको बंद कर सकते हैं। आपको जरूरी नहीं है कि सभी में डिपॉजिट करना है। आप अकाउंट खोलिए, चेक कीजिए क्या स्प्रेड चल रहा है और बंद कर दीजिए, कोई ज़रूरी नहीं है, आप जितने मर्जी अकाउंट खोल सकते हैं। अगर मैं अकाउंट्स में जाता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं आर्काइव, तो यहाँ पर देखिए मैंने कितने अकाउंट्स यहाँ पर आर्काइव किए हैं। जितने अगर आपको चेक करने हो करें, उसको रिएक्टिवेट भी कर सकते हैं बाद में। आप यहाँ पर जाइए और उसको बाद में रिएक्टिवेट भी कर सकते हैं। आप डेमो अकाउंट खोल सकते हैं या फिर रियल अकाउंट खोल सकते हैं। अगर मैं यहाँ पर पुराने अकाउंट को रिएक्टिवेट करूँ तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर मैं अगर मैं अपने अकाउंट में क्लिक करूँगा तो वो अकाउंट यहाँ पर दिखने शुरू हो जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने कुछ अकाउंट्स को रिएक्टिवेट किया, वो दोबारा यहाँ पर दिखने शुरू हो गए। अब यहाँ पर क्या ऑप्शन होते हैं आपके सभी, जो भी आप डिपॉजिट करें, विड्रॉ करें, आप यहाँ से कर सकते हैं सीधा, जैसे मैंने वीडियोज़ में बताया हुआ है, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं डिपॉजिट विड्रॉ कैसे करना है ट्रेड के लिए। यहाँ पर ये ऑप्शन है कि जो आपको अकाउंट से रिलेटेड ऑप्शन देता है, तो आप किसी भी अकाउंट, जो भी अकाउंट आपने खोला है, तो यहाँ पर आप इस व्हील पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी ऑप्शंस हैं आपको सभी दिख जाएंगे। आपको ट्रांसफ़र फंड्स करना है एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में, तो आप ट्रांसफ़र फंड पे क्लिक कीजिए, जो कि with in between your account, तो एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आप अनदर यूज़र को भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं जिनका अकाउंट exness में है, या आपका अलग ही अकाउंट खुला हुआ है, आप एक exness में एक से ज़्यादा अकाउंट भी खोल सकते हैं डिफरेंट ईमेल आईडी से। तो यहाँ पर बिटवीन योर अकाउंट्स आप ये ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और क्या क्या ऑप्शन हैं वहाँ पर, यहाँ पर देखिए चेंज लीवरेज, आप अपनी लीवरेज को चेंज कर सकते हैं, जो भी लीवरेज आपको सेट करनी है वो यहाँ पर आप सेट कर सकते हैं। उस, उसके अलावा आपको अकाउंट को निकनेम देना है, आप ये नंबर के ना, ना दिखे बल्कि आपको निकनेम दिखे तो आप उसको चेंज कर सकते हैं। अकाउंट की इन्फॉर्मेशन क्या होगी, सब चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं कि क्या ये अकाउंट है, इसका सर्वर कौन सा है जो आपको यूज़ करना है, क्या लॉगिन आईडी है, क्या सोशल स्टैंडर्ड है, क्या लीवरेज है और कितने फंड्स हैं, वो सारा कुछ यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके अलावा आपको उसका पासवर्ड चेंज करना है या फिर उसको आर्काइव करना है तो वो आर्काइव हो जाएगा, अकाउंट आपका बंद हो जाएगा और इस तरीके से आप कर सकते हैं। और जैसे मैंने बोला जो अकाउंट आपके आर्काइव है उनको दोबारा से आप रीएक्टिवेट कर सकते हैं। तो ये काफ़ी चीज़ें ऑप्शन है और बहुत सारी डिटेल में मैंने चीज़ें बनाई हुई हैं, उन वीडियोज़ को आप देखिए और आने वाले दिनों में जो चीज़ें नई चीज़ें होंगी मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर करूँगा। काफ़ी नई चीज़ें हैं जो ऐड होती जा रही हैं। तो जैसे मैंने बोला अगर आपको अकाउंट खोलना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से अकाउंट खोल सकते हैं। आपको कोई प्रॉब्लम आती है, इशू आता है, आप मेरे को इस ईमेल आईडी पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो होपफुली गाइज मैं आपके क्वेश्चन का आंसर दे पाया, क्योंकि मेरे पास काफ़ी ईमेल्स आ रही थी, काफ़ी मैसेज थे, तो वन बाय वन सभी का आंसर देने की बजाय मैंने सोचा एक वीडियो बना दूँ ताकि आपको एक डिटेल में पता चल सके कि क्या-क्या अकाउंट है और क्या-क्या डिफरेंस है। जैसे मैंने बोला स्टैंडर्ड सेंट के ऊपर एक मैं वीडियो डिटेल में बताऊंगा कि कैसे डेमो से आप उसमें प्रोग्रेस कर सकते हैं और क्या पर्पज होता है। तो थैंक यू गाइज, अगर आपको वीडियो से कुछ नॉलेज मिली please like the video, share कीजिए, कमेंट कीजिए। अभी के लिए धन्यवाद। Thank you, take care and good bye.